आदेनिये सभाबती जी जब देश को अधुलिक होना है नए संचल्कों को पार करना है तो हम साइन्स और टेक्नोलोजी के सामर से को नकार नहीं सकते हैं साइन्स और टेक्नोलोजी के मात्मय को हमारी सरकार भली बाती समझती है लेकिन हम तुकुड़ों में नहीं सोचते हैं हम तोकनियम में नहीं सोचते हैं हम साइन्स और टेक्नोलोजी के तरफ से देश को आगे बढ़ाने के लिए हर दिशा में काम कर रहे हैं सार्वत्रिक प्रयास कर रहे हैं अधे किमित इनिशेटिव ले रहे हैं और इसलिए बच्छमन में साइन्टिफिक टेप्रावेट डेवलप करने के लिए अटल टिंकरिंग लेब ये ग्ज्ञानिक सोच के निर्मान के लिए स्कूल के लेबल पर बच्छों को हमने अवसर दिया उससे थोड़ा आगे निकले बच्चा कुछ करना शुरू कर रहे तो हमने अटल इंक्यूबेशन सेंटर खड़े किये ताकि कुछ अगर अच्छी प्रगती की है तो उसको वो वाईव बंदल मिले ताकि वो टेक्नलोजी में कंवर्ट करने के लिए वो फोड़ वो इनोवेशन काम आजाए इसके लिए हमने विज्ञान की इस प्रगती का प्रणाम हमने नीटिया बढ़ ली स्पेस के छेत्र में अब प्राइवेट भागीदारी का हमने सपना पुरा किया और मुझे खुशी है मेरे देश के नवजवान आज प्राइवेट शकलाइट छोड़ने की ताकत रखते हैं यह साइंस और टेक्लोजी आज स्टार्ट अप की दुनिया जो मुलता साइंस और टेक्लोलोजी से जुड़ी ही है उतने युनिकॉन की संख्या में आज हम दुनिया में तीसरे नंबर पर पूँच गए हैं आजनिये सभापती जी आज ये देश घर्व करेगा कि सरवाधिक पेटन इनोवेशन और दुनिया के बाजार में टिकता है पेटन ये सबसे अधिक पेटन रिजिस्टर करने में आज मेरे देश के नवजवान आग दिखा दिया और आधार से जुड़े हुए जो विद्वान लोग है उन्होंने भी कहा है कि आधार के महत्वकों टेक्नोलोजी के महत्वकों 2014 के बाद समझा गया और उसके कारण वो मेहनत अब रंगल आ रही है हमने देखा है कोविड के काल में कोविन प्रेट्फर्म दोस करोड देखिनेशन और सटिफिके कोविन का आपके मुबाईल पर इजिने सेकंड आज आता है लेकिन दुनिया को चंबा तब हुआ कि भारत अपनी वेक्सिन लेकर कि आ गया को में दुनिया के लोग अपनी वैक्षीम हमारे यहां पर बहुत बड़ा मारके था बेचने के के लिए बाती-बाती के पैसर करते थे आटिकल लिखे जाते थे इन कुछल पर紙वी विए शेमिनार की जाते थे इतना ही नहीं मेरे देच के बैज्णिकों का बदराम कर ले करें लिए उनक निचाद इताने के लिए कल सिख्राइब सफ्में काया है कम इस और और मेरे ही देश के वैज्ञानिकों ने आज दुनिया में जिसको स्विक्रती मली है इसी वैच्छिन से मेरे देश वाज्चियों का ही नहीं देशों देशों के लोगों के आवेश रखता हुआ है ये वैज्ञान के विरोजी लोग ये टेश्चियों के विरोजी के विरोजी है हमारे वैज्ञानिकों को बदनाम करने का को इपनो इसको बदनाम करने करेंके रहेंगे लोग उनको देश की किंता नहीं है, अपने राजनीति उठापड़ की किंता है, ये दुर्भा के है देश का, आदर्णीय सभाबती जी, आज बाली में था, जी ट्वेंटी देश के समों, डीजिटल इंडिया इंको समझने के लिए लाला ही तहते थे, सक्सेस को पुरी दुनिया न है, आज हिंदुस्तान दुनिया का लीडर बना हुआ है, आदर्णीय सभाबती जी, हमें खुसी आए, आज सो करोर से जाजा मोबाइल फोन मेरे देश वास्यों के हाथ में है, आदर्णीय सभाबती जी, एक समय था, हम मोबाइल इंपोर्ट करते थे, आज गरवा है, मेरा देश मोबाइल एक्सपोर्ट कर रहा है, आज देश बहुत तेज गती से अपना रहा है, उसका विस्तार कर रहा है, ड्रोन इसका उस्तमाल सामान ने जिवन में हो, सामान ने नागरी की बलाई हो, हमने पॉलिसी में वो बढ़्लाव किया, और दवाईयां दूर सुदूर इलाकों में द्रोन से पहुंचाने का काम, आज मेरे देश में हो रहा है, साइन्स और टेक्नोलोजी के महात्मे को, आज खेत में मेरा किसान, द्रोन की ट्रेनिंग लेकर के, खेती में द्रोन का क्या हो आज मेरे गाउं में दिखाई दे रहा है, चीयो स्पेशल सेक्टर में हमने दरवाजे खोल दिये, ड्रोन के लिए एक पुरा नया विकास का विस्तार करने का अउसर हमने कर दिया, आज देश में यूएन जैसे लोग चर्चा करते हैं, कि दुनिया में लोगों के पास, अपने पास जमीन के घर के माली काना हक नहीं है, यूएन की चिंता है दुनिया, भारपने द्रोन की मदद से, स्वामित्व योजना से, गाउं में, गरों में, उसका नक्सा और माली की हक देने का काम क्या है, उसको कोड कटेरी के टक्करों से, और कभी गर बंद हो, कोई आ मामन मैं के लिए करजय के इस दिशा में सफलता पाई है, आज देश टेक्नोलोजी के खेतर, आज दुने एक विक्सीत बारत के सपने में उसका मात्मा अन पहुत है, और इसलिए, ईूमन डिस और डवलप्र, इनोवेशन, इसका मात्मा बहुत है, और इसलिए दुनिया की एक मात्रपślद्वार्शिक साइस उनिवर्सिटी हमारे देश में हमने गपी सक्क्षर्टी उनिवर्सिटी बना करके इन्फराश्रक्रेक्ष्र के दुनिया में एक नई पहल की है हमने एनर्जी उन्यूवर्सिटी बना करके आज देश इन्डियूबाल एनर्जी के शेत्र में एक नया जम्ट लगाएं अभी से हमारे नौजवान तयार हो उद्धिशा में हम कार रहे हैं ह strengthened के तरफ तरफ하겠습니다 नफ्ड कीमरे में कांग्रिस अपने में कोई पजाश्म है है मारे कार रखल में कोई कमी नहां है है एक ऐस हमारा रास्ता है